हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट मैस्कॉट के बारे में। और मैस्कॉट मतलब होता है शुभंकर, जो किसी भी गेम का प्रतीक होता है। ओके, तो चलिए बात करते हैं हमारे पहले शुभंकर के बारे में। ये है लाइव, ये शुभंकर किसका है? लाइव। ये है फीफा वर्ल्ड कप का, जो कि अभी कतर दोहा में 2022 का, जो कि अभी कतर दोहा में आयोजित हो रहा है। ये है लाइव, जो कि इसका शुभंकर है। और ये जो फुटबॉल है इसका नाम है अल रहेला, ठीक है। और इसका मतलब होता है यात्रा या फिर ट्रैवलिंग। और इस जो मैस्कॉट है लाइव, इसका मतलब होता है सुपर स्किल्ड प्लेयर। ओके, तो ये एक याद करने वाला पॉइंट होगा, ठीक है, जो इसको इससे बनेगा। तो ये जो नेक्स्ट मैस्कॉट है ये है बर्मिंघम, जो कॉमनवेल्थ गेम हुए थे बर्मिंघम में, वहाँ का। इसका क्या नाम है? इसका नाम है पैरी, पैरी द बुल, जो कि इस छोटी सी बच्ची ने डिजाइन किया था इस मैस्कॉट को, ठीक है। और नेक्स्ट मैस्कॉट है थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स, जो कि गुजरात में अभी आयोजित हुए, जिसका नाम है शवाज। ये जो है ये शवाज है, जो कि थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स का मैस्कॉट है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्ट ट्रिपलेट। स्मार्ट ट्रिपलेट जो है ऑफिशियल मैस्कॉट अनाउंस किया गया है एशियन गेम्स का, ओके 2022 का। ये इस साल आयोजित होने थे चाइना में, बट जो वहाँ कोविड के केसेस है वो काफ़ी बढ़ रहे हैं, ये इसलिए आयोजित नहीं हो पाया है। ओके, नेक्स्ट है ईभा। ईभा जो है वो है mascot under seventeen women world cup का, ओके, फुटबॉल का, जो कि उड़ीसा में आयोजित हुआ था। तो ये है इभा, जो कि इसकी ऑफिशियल मैस्कॉट अनाउंस की गई थी। तो ये जो नेक्स्ट है ये द है the fridges. Phryges किसका है? ये है, आपको दिख रहा होगा पेरिस ओलंपिक 2024 का। और ये जो फ्रिजेस हैं ये पैरालंपिक और ओलंपिक दोनों का है। और ये जो शुभंकर है ये प्रतीक है फ्रेंच रेवोल्यूशन का। ओके, फ्रांस में हो रहे हैं ओलंपिक, तो ये फ्रेंच रेवोल्यूशन का प्रतीक है। ये है Phrygian cap. Okay, French revolution याद रखने का पॉइंट है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है Thumby. Thumby the official mascot of forty fourth chess olympiad, जो कि चेन्नई में आयोजित हुए थे। पर पहले ये ऑर्गेनाइज होने थे रशिया में, पर रशिया और यूक्रेन के वॉर के कारण ये वहाँ आयोजित नहीं हुए थे और ये यहाँ शिफ्ट किए गए। ओके, इसका मैस्कॉट है थम्बी। अब नेक्स्ट बात करते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स के। इसको जो आयोजित हुए, ये फोर्थ सेशन था इसका, और ये पंचकुला हरियाणा में ऑर्गेनाइज हुए थे। कहाँ? हरियाणा। और इसमें जो टॉप किया था फर्स्ट, वो भी हरियाणा ने ही किया था। ओके।